हेलो दोस्तों, Power Plant Guide में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे कि Fan Blower और Compressor में क्या डिफरेंस होता है, किस किस कंडीशन को देखकर Fan Blower और Compressor का यूज किया जाता है, इन सभी बातों का डिस्कस इस वीडियो में हम लोग डिटेल में करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस टॉपिक को समझने से पहले हम लोग को ये जानना होगा कि Fan Blower और Compressor का यूज क्यों किया जाता है। तो हम लोग जानते हैं कि फ्लूइड को किसी एक स्थान से दूसरे स्थान तक अगर हमें ट्रांसफ़र करना है तो उस समय हमें किसी मशीन की ज़रूरत पड़ती है जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक फ्लूइड को ट्रांसफ़र करता है। फ्लूइड क्या होता है? तो the substance which can flow is called fluid, मतलब एक ऐसा पदार्थ जो बह सके उसको फ्लूइड कहा जाता है। अब फ्लूइड कहने का मतलब है कि उसमें लिक्विड भी आएगा, गैस भी आएगा। लिक्विड में जैसे वाटर हो गया, तो वाटर को यदि अगर हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक अगर हमें ट्रांसफ़र करना है तो उस समय हम लोग जिस मशीन का यूज करते हैं उसे पंप कहा जाता है। जैसा कि आप लोगों ने घरों में भी देखा होगा, जब हमें पानी को ग्राउंड फ्लोर से बिल्डिंग के टॉप फ्लोर तक पहुंचाना होता है तो उस समय हम लोग पंप का यूज करते हैं। ठीक उसी तरह एयर को भी एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए हमें जो मशीन की ज़रूरत पड़ती है उसमें Fan Blower और Compressor आता है। तो इस Fan Blower और Compressor का यूज किस कंडीशन को देखकर किया जाता है इसे समझते हैं। तो देखिए, फ़ैन हो, blower हो या Compressor हो, इसको हम लोग Air flow, Pressure और System resistance को देखते हुए किया जाता है। ये System resistance क्या होता है? तो जब भी किसी सिस्टम में हम लोग एयर को प्रोवाइड करते हैं तो वो सिस्टम भी हमें एक रेजिस्टेंस देता है, उसी को System resistance कहा जाता है। जैसे एक एयर मोटर को रोटेट करने के लिए जब हम उसको एयर प्रोवाइड करेंगे तो मोटर क्या करेगा, रोटेट ना हो उसके लिए वो एक रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा जिसको System resistance कहा जाता है। अब मोटर जो है वो रोटेट हो पाए उसके लिए उस System resistance से ज़्यादा हम लोग को Pressure क्रिएट करना होगा एयर का, ताकि जो मोटर जो है वो रोटेट कर पाए। तो इसी System resistance को देखते हुए हम लोग Fan Blower या Compressor का यूज करते हैं। तो अगर इसका एक अदर एग्जांपल देखें तो ये पेन का कवर है, ओके। तो अगर इसका कवर हम खोलना चाहेंगे तो ये सिस्टम क्या करेगा, एक हमें रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा और इस कवर को खोलने के लिए हमें उस रेजिस्टेंस से ज़्यादा Pressure जो है अप्लाई करना पड़ेगा ताकि ये पेन का कवर जो है वो खुल पाए। तो ये सिस्टम के द्वारा जो रेजिस्टेंस हमें मिला उसी को कहा जाता है System resistance. तो अब देखते हैं इसके डिफरेंस को। तो फैन क्या करता है, move air around the entire room और एरिया एट लो Pressure. तो फैन जो होता है वो एयर को पूरे सराउंडिंग एरिया में प्रोवाइड करता है और वहाँ पे जो Pressure होता है वो लो होता है, लगभग 0.04 एटीएम होता है।
उसके बाद आता है blower. तो blower क्या करता है, ये भी एयर को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता है, but in specific area at moderate pressure. यहाँ पे जो Pressure होगा वो फैन के कंपैरिजन में ज़्यादा होगा और ये एक स्पेसिफिक एरिया में ही एयर को प्रोवाइड करेगा। अगर Compressor की बात करें तो use for compress air for specific work at high pressure. जब किसी स्पेसिफिक वर्क के लिए हमें blower से ज़्यादा Pressure चाहिए तो उस समय हम लोग Compressor का यूज करते हैं, जिसका जो Pressure है वो टू ए टी एम से ज़्यादा होता है। फाइव भी हो सकता है, सेवन भी हो सकता है, टेन भी हो सकता है। नेक्स्ट देखते हैं कि जो फैन का Pressure रेशियो होता है वो वन पॉइंट वन वन होता है। Pressure रेशियो क्या होता है, तो the ratio of discharge pressure divided by suction pressure of air is called pressure ratio. कहीं कहीं पर इसे स्पेसिफिक रेशियो या सक्शन रेशियो भी कहा जाता है। अगर blower की बात करें तो यहाँ पे Pressure रेशियो जो होता है वो वन पॉइंट वन वन से वन पॉइंट टू होता है। अगर Compressor की बात करें तो यहाँ पे जो Pressure रेशियो होता है वो वन पॉइंट टू से ज़्यादा होता है। तो इस Pressure रेशियो की मदद से हम लोग Fan Blower और Compressor को आसानी से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट है volumetric air flow is large. तो जहाँ पर हमें लार्ज फ्लो चाहिए एयर का तो वहाँ पे हम लोग फैन का यूज करते हैं। Volumetric air flow is lower than fan. Blower में क्या होता है, इसका जो Air flow होता है वो इस फैन से कम होता है। और Compressor की बात करें तो यहाँ पे volumetric air lower than the fan and compressor. But अगर Pressure की बात करेंगे तो यहाँ पे Pressure सबसे कम होगा और यहाँ पे मॉडरेट हो जाएगा और यहाँ पे हाई हो जाएगा। अगर फ़ैन के एग्जांपल की बात करें तो आप लोगों ने घरों में देखा होगा कि जो फ़ैन होता है, जो एग्जॉस्ट फ़ैन होता है, वो सभी इनके एग्जाम्पल है। अगर blower की बात करें तो इसमें हेयर ड्रायर हो गया, वैक्यूम क्लीनर हो गया। अगर Compressor की बात करें तो कार में जो टर्बो चार्जर होता है या व्हीकल्स के टायर में जो हम लोग एयर देते हैं वो सभी कंप्रेस्ड एयर को ही दिया जाता है। अगर इंडस्ट्री की बात करें तो उसी Air flow, Pressure और System resistance को देखते हुए इन Fan Blower और Compressor का यूज किया जाता है। अगर पावर प्लांट पे इनका यूज का बात करें तो फैन का यूज नॉर्मली जो होता है वो कंबसन के लिए, कूलिंग के लिए, फ्यूल के कन्वेइंग के लिए यूज किया जाता है। Blower का यूज एक स्पेसिफिक एरिया में एयर को प्रोवाइड कराना होता है जिसका Pressure फैन के कंपेरिजन में ज़्यादा होता है। और अगर कंप्रेस्ड एयर की बात करें तो प्लांट में जितने सारे न्यूमेटिक इंस्ट्रूमेंट होते हैं उनको ऑपरेट करने के लिए कंप्रेस्ड एयर का यूज किया जाता है, क्योंकि वहाँ पे System resistance जो होता है वो हाई होता है। कोल के कंबशन के बाद जो हमारा एस रेडी होता है उसके कन्वेइंग के लिए भी कंप्रेस्ड एयर का यूज किया जाता है और इसका यूज पर्जिंग के लिए हो या एटोमाइजिंग के लिए हो, इस कंप्रेस्ड एयर का यूज किया जाता है। तो ये रहे इंडस्ट्री में कुछ इनके एग्जाम्पल। तो I hope कि Fan Blower और Compressor में क्या डिफरेंस है ये आपका क्लियर हो गया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर लें और अगर इस चैनल में नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह का नॉलेजफुल वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।